नमस्कार।
नमस्कार निर्भय जी।
आज हम बातचीत कर रहे हैं शिखा वार्ष्णेय जी के साथ, जो फिलहाल लंदन में है। कवित्री, पत्रकार, ब्लॉगर। तो हिंदी को लेकर आप जो सोचती हैं कि स्वदेश में लोग अंग्रेजी प्रेम है, अंग्रेजी मोह है और विदेश में हिंदी प्रेम, यह कैसे चल रहा है?
जी बिल्कुल ऐसा ही चल रहा है जैसा आप बता रहे हैं। असल में अगर आप मुझसे पूछिए तो जहाँ तक मेरा अनुभव रहा है और जैसा कि मैंने देखा है, क्योंकि मेरी जो स्कूलिंग है वो तो भारत की ही है, बारहवीं तक मैंने भारत में ही पढ़ाई की है, वो भी उत्तर प्रदेश में जो हिंदी भाषी प्रदेश है।
क्यों?
तो मेरा तो अनुभव यही रहा है कि जितनी हीन भावना हमारे अंदर है अपनी भाषा को लेकर, दुनिया में शायद किसी देश में नहीं है। ये अलग बात है कि वहाँ उनकी अपनी भाषा चले या ना चले, लेकिन हीन भावना, ये जो कहते हैं मेंटल ब्लॉक जो हमारे अंदर है, वो और कहीं देखने को नहीं मिलता। तो मेरा तो यही अनुभव रहा है कि जो मान सम्मान हमारे देश में हमारी भाषा को मिलना चाहिए वह वहीं नहीं मिलता, लेकिन वहाँ से जब हम लोग निकल कर आ जाते हैं अपने देश से बाहर, तो फिर वो हमें जो आ, कहते हैं ना, एक अस्तित्व की लड़ाई <laughs> लड़नी पड़ती है, शायद उस वजह से हमारा जो देश के प्रति या जो भाषा के प्रति प्रेम है वो ज़्यादा उभर कर आ जाता है, क्योंकि हमें वहाँ अपना कहते हैं जो अपनी पहचान है वह हमें किसी के माध्यम से बनानी पड़ती है। और हमें लगता है कि अगर हम अपनी भाषा से जुड़े रहेंगे तो हम अपने देश से, उसकी संस्कृति से, उसके लोगों से जुड़े रहेंगे और शायद अपने बच्चों को जोड़े रहेंगे। तो इसलिए, और दूसरी बात यह है कि जो भारत में भाषा के माध्यम से जो मौके हैं वो लोगों को वहाँ नहीं मिलते। तो हिंदी से आपको वहाँ कोई काम नहीं मिलेगा, आपकी कोई रोजी रोटी आपको वहाँ हिंदी के माध्यम से नहीं मिलेगी। और यहाँ हमारे पास वह मजबूरी नहीं होती कि हम भाषा के माध्यम से रोजी रोटी कमाएं। तो एक निस्वार्थ भाव से जो भाषा के लिए करना चाहिए वह हम शायद यहाँ कर पाते हैं। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि भारत से बाहर हिंदी ज़्यादा पनप रही है बजाय इसके कि हमारे अपने देश के।
ये जो आप कह रही हैं कि हीन भावना, तो हीन भावना के रहते भर में हिंदी कैसे वैश्विक होगी?
जी नहीं हो सकती। मैं तो ये मानती हूँ इस बात को कि आप हिंदी को कैसे वैश्विक बनाएंगे तब तक जब तक आपके अपने देश में उसका सम्मान नहीं है।
कोई भी भाषा हो, वो भाषा साहित्य से नहीं आगे बढ़ सकती सिर्फ़। उसके लिए शिक्षण का होना ज़रूरी है। जनमानस के बीच में उस भाषा का होना ज़रूरी है। जब आपके पास वो मौके ही नहीं है जो आप, आप अपनी भाषा से दे सकते हैं अपने देश में तो आपको वो उसको विश्व स्तर तक कैसे ले जाएँगे? अब देखिए हम यहाँ पर जितना भी हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए काम कर ले या कोई भी कर ले वो साहित्य से कर ले वो करते हैं ठीक है हमने आज संगोष्ठियाँ कर ली गोष्ठियाँ कर ली सेमिनार कर लिए सम्मेलन कर लिए हमने साहित्य की चीज़ों को सामने वाले की सुन ली अपनी सुना दी। लेकिन आप ये सोचिए जब तक उसका शिक्षण नहीं है आगे से उसको साहित्य को कोई पढ़ने वाला आप नहीं बनाएँगे तो उसका आप क्या करेंगे? साहित्य लिख लिख के लिख लिख कर आप क्या करेंगे उसका? आगे से पढ़ने के लिए तो कोई नहीं आप बच्चे देखिए जो भारत में हैं आज जो अंग्रेज़ी माध्यम से बच्चे पढ़ते हैं मुझे कहते हुए बहुत दुख होता है लेकिन सच्चाई यही है कि आप उनसे चार वाक्य लिखवाइए हिंदी के उसमें चालीस गलतियाँ होती हैं। और किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। माँ बाप भी कहते हैं अरे हिंदी में कोई बात नहीं चलेगा कब नंबर आ जाएँगे तो चलेंगे। लेकिन सच्चाई यही है फिर आगे वो कैसे बढ़ेगी? आप कितना साहित्य उसमें लिख लेंगे और किसको वो पढ़वा लेंगे आप? तो ज़रूरत तो उस बात की है कि शुरू शिक्षण से किया जाए। मुझे बहुत उम्मीदें थी जब ये नई शिक्षा नीति आई मोदी जी की। तो मुझे बहुत उम्मीदें थी उससे कि अगर उसका क्रियान्वयन ठीक तरह से होता है तो स्थितियाँ बदल सकती हैं। लेकिन पता नहीं उसका कितना क्रियान्वयन होगा, लेकिन यही बात अफसोस की है असल में कि हम अपनी ही भाषा से रोज़गार के मौके वहाँ नहीं दे पा रहे हैं, ज्ञान के मौके वहाँ नहीं दे पा रहे जो किताबें हमें हिंदी में वहाँ चाहिए, वो हिंदी में वहाँ नहीं है और नहीं पढ़ाई जा रही है, कहीं भी नहीं पढ़ाई जा रही है, ना स्कूलों में, ना कॉलेजों में। तो भाषा बढ़ेगी कैसे? सिर्फ़ कहानियाँ लिख देने से। अब यहाँ पर आप देखिए कि हम कोई भी हिंदी का काम होता है, हम सबसे हमारा हम सबसे पहले भारत की तरफ़ ही देखते हैं। लेकिन अगर वहाँ पर ही वह काम नहीं हो रहा तो हम यहाँ बच्चों को क्या बताएँ? जो वो सीधे हमसे अगर ये पूछते हैं कि आप जिस भाषा की बात कर रहे हो, वो भाषा अपने देश में ही कोई मायने नहीं रखती तो हम उसको पढ़ के क्या करें? तो बात बस वहीं पर है कि आ, मौके आप दीजिए तो अब भारत से ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ अंग्रेज़ी लोग पढ़ते हैं और किसी देश में उनकी भाषा अगर पढ़ाई जाती है तो वहाँ उससे उनको रोज़गार मिलता है, उनसे उनकी ज़िंदगी चल सकती है अगर वो चाहे तो। ऐसा नहीं है कि भारत के अलावा और जो बाकी देश है वहाँ कोई अंग्रेज़ी नहीं पढ़ता। मैं रूस गई थी, वहाँ हमको रूसी में पढ़ाई करनी पड़ी, हमने रूसी भाषा सीखी क्योंकि वहाँ रूसी में पढ़ाई थी तो हमारे, हमने सीखी, उसके बाद हमने सीखी वो रूसी भाषा। तो ऐसा था कि अगर हम रूस में रहते तो हमको रोज़गार मिल जाता।
लेकिन ऐसा नहीं था कि रूस में कोई अंग्रेज़ी नहीं पढ़ता, वहाँ भी अंग्रेज़ी लोग पढ़ते थे, जिनको इंग्लैंड आके रहना है वो अंग्रेज़ी पढ़ते थे और इंग्लैंड में आके रहते थे। आज आपको इंग्लैंड आना है तो आपको अंग्रेज़ी सीख कर आना पड़ेगा। आपको अगर जापान में काम करना है आपको जापानी सीखनी पड़ेगी। लेकिन हमारे हिंदुस्तान में अगर आपको हिंदी आती है तो वो एक आपका प्लस पॉइंट नहीं है, वो आपका एक माइनस पॉइंट है। आपको सीधा सीधा अनपढ़ कह दिया जाएगा, गंवार कह दिया जाएगा और आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। भाषा आना बहुत अच्छी बात है जहाँ तक मैं समझती हूँ निर्भय जी, बहुत सारी भाषाएँ आनी चाहिए, जितनी भाषाएँ आ सकती हैं उतनी आनी चाहिए, लेकिन अपनी भाषा के प्रति अनादर या हीन भावना नहीं होनी चाहिए। अगर आप उसको वैश्विक बनाना चाहते हैं तो पहले अपने देश में उसका मान सम्मान कीजिए, तभी वो वैश्विक हो सकती है, वरना नहीं हो सकती।
एक पत्रकार के तौर पर आपको क्या लगता है, अगर इसकी आप थोड़ा गंभीर व्याख्या करें, थोड़ा नीचे जाकर के व्याख्या करें कि एक थोड़ा सा खोल करके कि आखिर ये हीन भावना कहाँ तक जाएगी?
देखिए, हीन भावना जहाँ तक जानी थी जा चुकी है, अब इससे ज्यादा क्या जाएगी। इसको आज बहुत सारे इस तरह से प्रोजेक्ट चले हुए हैं, जहाँ तक मैं सुनती हूँ भारत में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए वैश्विक स्तर पर बहुत कोशिशें की जा रही हैं, बहुत फंड्स दिए जा रहे हैं, बहुत सारी योजनाएँ बनाई जा रही हैं, लेकिन आप उसे देखिए वो जा कहाँ तक रही हैं, उसका शिक्षण से कोई मतलब नहीं है। आज हम यहाँ पर जो स्कूल चलाते हैं लोग, जिन एक दो संस्थाओं से मैं जुड़ी हुई हूँ, हिंदी की जो पढ़ाई यहाँ पर करते हैं लोग, शिक्षण जो करते हैं, उनको किताबें चाहिए हिंदी की जो वो यहाँ पर बच्चों को पढ़ा सके, जिससे वो पढ़ा सके। अब जो भारत में जो हिंदी की किताबें हैं वो क्या है कि भारत में उनकी वो पहली भाषा है हिंदी, तो वहाँ वो दूसरी तरह की किताबें होती है जो बच्चों को पढ़ाई जाती है। यहाँ बच्चों के लिए हम उनकी दूसरी भाषा हिंदी होगी या तीसरी होगी, उनके लिए किताबें वह चाहिए। वह किताबें यहाँ पर नहीं चलती जो भारत में पढ़ाई जाती है। अब उन वो किताबें बनाने के लिए हमको प्रकाशक चाहिए। अब वो प्रकाशक हमें यहाँ तो नहीं मिल सकता, हम भारत की तरफ उसके लिए देखते हैं। अब वहाँ से भारत के प्रकाशकों को कथा, कहानी, उपन्यास तो चाहिए, वो उसके लिए जितने चाहिए आपको मिल जाएँगे, लेकिन शिक्षण की, कोर्स की किताबें छापने के लिए कोई तैयार नहीं। तो ये और क्या इससे ज्यादा क्या हीन भावना आप समझते कि हो सकती है? वो शुरू शायद तभी से हुई जब से आजादी आई, शायद उसी समय जब संविधान बन रहा था, उसी समय अगर हम भाषा को इतनी महत्ता देते कि एक भाषा ऐसी होनी चाहिए देश में जिसे राष्ट्रीय भाषा कहा जा सके। अभी तक हमारे पास राष्ट्रीय भाषा तो है नहीं, राजकीय भाषा जरूर है, लेकिन उस राष्ट्र की कोई भाषा ही नहीं है। शायद उस समय अगर एक भाषा को राष्ट्रीय भाषा का औहदा दिया जाता तो वह उभरती, चाहे वो कोई भी होती। उस समय हिंदी को ही होना चाहिए था, अगर हिंदी नहीं होती, कोई भी होती तो वो उभरती, लेकिन उस समय किसी भी भाषा को राष्ट्रीय भाषा का औहदा नहीं दिया गया। तो वो धीरे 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 गुलामी की भाषा बन गई। अब हिंदी के लिए अगर प्रचार प्रसार की बातें होती है तो ज़ाहिर है कि इतना बड़ा देश है, बहुभाषीय देश है, तो और भी भाषाएँ निकल कर आ जाती है कि भाई हिंदी क्यों, हम क्यों नहीं।
तो ऐसे में आपस की लड़ाई झगड़े में तो किसी का भला होगा नहीं। और अब इससे आगे कहाँ वो बात चली जाएगी मुझे नहीं मालूम। जब तक लेकिन ये बात सच है कि जब तक भारत की अपनी राष्ट्र की जब तक भाषा का औहदा उसको नहीं मिलेगा, तब तक ये यूनेस्को की भाषा, यूएन की भाषा, वैश्विक भाषा, ये सब सिर्फ़ कोरे वादे और योजनाएँ इनसे कुछ नहीं होने वाला।
अच्छा लेखन की भी बात हो, हिंदी साहित्य में जो लेखन हो रहा है तो वैश्विक स्तर पर उसकी क्या पहुँच है?
जी।
माने आप तो क्योंकि खुद लेखिका हैं, खुद लिखती हैं तो क्या उसकी क्या पहुँच है?
कोई पहुँच नहीं है सर, कोई भी पहुँच नहीं, कोई भी पहुँच नहीं है। आप मुझसे सच पूछे तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ़ हम आपस में एक दूसरे की पीठ थपथपा लेते आप बताइए ना, आप कहानियाँ, उपन्यास, कविताएँ या जो कुछ भी लिखा जा रहा है, सिर्फ़ ये होता है कि हाँ आप प्रकाशक से छपकर आते हैं, आज सोशल मीडिया वैसे हो गया, आजकल तो काफ़ी चीज़ें बहुत ठीक भी हो गई हैं और उससे बहुत ज़्यादा खराब भी हो गई है। उसमें अब उसकी वजह से हर कोई लेखक बन गया है, हर कोई अब जब से ये लॉकडाउन शुरू हुआ है, जब से जूम आया है, हर कोई अपनी दुकान खोलकर बैठ गया है। तो ये चीज़ें आप ऐसे कह ले तो हाँ जी हिंदी दिख रही है बहती हुई, लेकिन उसका स्तर क्या है हिंदी का? वो कहाँ किस आप जो भी लिखा जा रहा है उसका आप वैश्विक महत्व देखिए कि क्या है, कुछ भी नहीं है, अनुवाद नहीं हो रहे हैं, अनुवाद होने चाहिए। वैश्विकता के लिए आपको सबसे पहले चाहिए कि आप जो लिख रहे हैं उसका एक स्तर हो और वो ऐसा हो जो वैश्विकरण के लायक हो और उसका फिर अनुवाद उन भाषाओं में किया जाए तब वह आगे बढ़ेगी। लेकिन यहाँ तो अपने अपने से फुर्सत नहीं ना किसी को, यहाँ तो हर कोई खुद लिखता है, उसके बाद छपवा लेता है, उसके बाद खुद उसको बांटता है, फिर उसके दो चार खुद अपने शुभचिंतक और दोस्त आकर उसकी पीठ थपथपा देते हैं, वो जाके उनकी पीठ थपथपा देता है, हम थोड़े से सम्मेलन कर लेते हैं, संगोष्ठियां कर लेते हैं, उनमें वही वही वक्ताएं होते हैं। आप खुद देखते हैं जूम के आजकल जितने कार्यक्रम होते हैं उनमें ज्यादातर वही चेहरे बार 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 दिखाई पड़ते हैं। तो उससे हाँ ये जरूर है कि हाँ जब हम विश्व स्तर पर जब हिंदी सम्मेलन करते हैं तो इससे इतना जरूर होता है कि जो कुछ देशों के जो लोग हैं जो अपने अपने लेवल पर हिंदी के लिए कुछ कर रहे हैं वह आपस में मिल लेते हैं। हम लोग जाकर वहाँ पिकनिक मना लेते हैं, एक उत्सव मना लेते हैं और आपस में मिल बैठ के थोड़ी चर्चाएँ अपने अपने कामों पर कर लेते हैं और वापस आ जाते हैं। उसमें भी वही आप लोग देखते हैं कि हर साल या जो भी होता है ज्यादातर वही लोग होते हैं जो हर साल जाते हैं। उसमें भी जो सच्चाई है वो सच्चाई है कि कितने लोग उसमें ऐसे जाते हैं जो वाकई कुछ कर रहे हैं और जो या कुछ करना चाहते हैं और जिनको मौका नहीं मिलता। तो ऐसा तो लोगों के लिए जरूर वो फायदेमंद होता है, लेखकों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है मैं कह सकती हूँ, लेकिन भाषा के लिए उसका कुछ निकल कर वहां से नहीं आता भाषा के लिए।
अच्छा, ये आयोजन भी उन्हीं देशों में हो रहे हैं जहाँ पर अपने भारतवंशी पहले से रह रहे हैं।
जी।
जैसे लंदन में होना चाहिए था, न्यूयॉर्क में होना चाहिए था, या और फिर पेरिस में होना चाहिए था, ऐसे शहर में जहाँ पर कि आप वहाँ के मीडिया को, वहाँ के लोगों को बता सके कि हम अपनी भाषा को लेकर इस तरह से सोचते समझते हैं।
जी। बिल्कुल सर।
इसके बारे में आप क्या सोचती हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। ऐसे ऐसे देखिए, हर देश में, दुनिया के हर देश में भारतवंशी है। हर जगह आपको एक या दो ऐसे लोग तो ज़रूर मिल जाएँगे जो हिंदी के लिए, भारत के लिए कुछ कर रहे हैं, वहाँ बैठ के भाषा के लिए कुछ कर रहे हैं। ज़रूरत है उनको सिर्फ़ ढूंढ कर उनको सही मौका देने की। आप वहाँ जाइए, वहाँ पर ही आयोजन कीजिए, वहाँ के लोगों को आमंत्रित कीजिए, ऐसे लोगों को जो वाकई कुछ करना चाहते हैं और जिन्हें उस सहायता की ज़रूरत है सरकार की, जो सरकार सहायता देती है। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पर उसको करते हैं, भारत के किसी देश में एक सम्मेलन, और जहाँ से आप प्रवासियों के नाम पर दो इधर से दो उधर से अपने जिनको आप जानते हैं वहाँ से बुला लेते हैं और आकर उनके साहित्य पर वरिष्ठों की चर्चाएँ कर लेते हैं, तो उससे भाषा को या विश्व में किसी और को भी क्या फ़र्क पड़ता है? किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लंदन में आज इतने कार्यक्रम ये लॉकडाउन से पहले हुए थे तो हम आपस के ही हुए थे, जितनी यहाँ की संस्थाएँ हैं वही कार्यक्रम करती थी, बुलाती थी सबको, जितने लोग आ सकते थे आते थे, फिर भी उस लेवल पर बहुत सी संस्थाएँ जुड़ती थी, लोगों को पता चलता था कि हाँ हिंदी के लिए कुछ हो रहा है। लेकिन वही अगर आप जाकर भारत के किसी शहर में करते हैं तो किसी को कुछ पता नहीं चलता, हमको भी किसी को कुछ पता नहीं चलता, सिर्फ़ उनको पता चलता है जिन्हें वहाँ के आयोजक जानते हैं, वही वहाँ जाते हैं, उत्सव मनाते हैं। हिंदी का बहुत अच्छी बात है, लेकिन भाषा का मुझे नहीं लगता इससे कोई फ़ायदा होता है।
तो आपको कभी जाने का मौका मिला इन आयोजनों में?
<laughs> जी, मैं कभी सोचती भी नहीं हूँ इस बारे में वैसे, लेकिन जब यहाँ हुआ था यूके में एक बार हिंदी सम्मेलन हुआ था, तब ज़रूर मुझे मौका मिला था, वो भी यहाँ के हाई कमीशन की माध्यम से। कि मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि लंदन में कम से कम जो हाई कमीशन है भारत का, वह काफ़ी सहायता करता है, और लेकिन वो तो उसी पर निर्भर करता है कि वहाँ हिंदी अधिकारी कैसे आते हैं। तो व्यक्तिगत रूप से अगर वो उसमें दिलचस्पी लेते हैं कार्यक्रमों में और हिंदी में भाषा में, तो काफ़ी सहायता उच्चायोग यहाँ पर करता है भारतवंशियों की हिंदी के लिए। तो यहाँ जब वो सम्मेलन हुआ था तो उसमें शामिल होने का मुझे मौका ज़रूर मिला था। बाकी भारत में कब कहाँ होता है वो हम आजकल सोशल मीडिया पर देख लेते हैं कि कहाँ हो रहा है, कौन जा रहा है, हम उसी में खुश हो लेते हैं।
तो अगर लंदन में नहीं होता तो शायद आपको बुलाया भी नहीं जाता।
जी, बुलाया तो सबको जाता है औपचारिक तौर पर, लेकिन बात व्यवहारिकता की की जाए, प्रैक्टिकलिटी की की जाए, तो फिर हर कोई तो जा नहीं सकता ना, तो जाते वही लोग हैं जिन्हें बाकायदा बुलाया जाता है।
तो ऐसा तो नहीं है कि यहाँ आप सबसे कह दीजिए कि हाँ जी, ये आयोजन हो रहा है, आप सब आमंत्रित हैं और सब अपना उठा के अपनी टिकट लगाकर सब वहाँ चले जाएँगे और जाकर देखेंगे। वो तो संभव हो नहीं सकता ना। तो इसलिए मेरे ख्याल से अगर ये आपको सम्मेलन करने हैं तो ऐसी जगह पर कीजिए जहाँ पर ठीक है, आप यूरोप में एक जगह पर कीजिए तो हो सकता है कि उसके आसपास के पड़ोसी देशों के लोग आ सके अपने खर्चे पर। या आप वहाँ के मीडिया को बुला सकें, लेकिन वो कम हो पाता है।
हिंदी लेखन का अंग्रेज़ी में अनुवाद होते आपने देखा या हो रहा है कोई ऐसी जानकारी?
जी, व्यक्तिगत रूप से ही हो रहे हैं, जो लेखक हैं इतने इस इस क्षमता के हैं कि अपना काम वो अनुवाद करा सके। तो वह अपने काम का अनुवाद करा रहे हैं। मुझे तो जहाँ तक दिखाई पड़ता है, यही दिखाई पड़ता है यहाँ, या जो लेखक खुद अपना अनुवाद अपने हिंदी का, उसके बाद खुद ही अंग्रेज़ी का भी कर लेते हैं। लेकिन वो यहाँ किताबें बिकती नहीं है, मैंने कहीं भी नहीं देखी बिकती हुई। यहाँ तक कि अमेजन पर भी मुझे अभी पहली बार इतने सालों में मुझे एक किताब दिखी जो अमेजन पर उसी तरह मिल रही थी जैसी भारत में मिल रही थी। बेशक वो चार गुना पैसों में मिल रही थी यहाँ पर, लेकिन कम से कम उपलब्ध थी अमेजन यूके पर। तो उसके अलावा मैंने आज तक कभी ऐसा देखा ही नहीं। हम लोग किताबें खरीदनी है तो भी हमें भारत की ही तरफ़ देखना पड़ता है कि हम वहाँ जाएँगे, फिर खरीद किताबें खरीद कर लेकर आएँगे। तो यहाँ पर बेशक अनुवाद लेखक अपने व्यक्तिगत स्तर पर करा लेते हैं, लेकिन उनका, उनकी बिक्री या उनको पढ़ने वाला यहाँ कोई नहीं।
तो अंग्रेज़ी जो समाज है वहाँ जिसके साथ साथ आप उठती बैठती हैं तो आप अपने साहित्य, हिंदी साहित्य को कैसे बताती हैं कि हिंदी साहित्य भी कोई ऐसी बात लिखी जा रही है या ऐसा कुछ आ रहा है, कैसे बताती हैं उनको?
जी।
अगर
जी, वही एक तरीका है। यहाँ पे जो संस्थाएँ हैं जो कार्यक्रम करती हैं, अभी तो लॉकडाउन में खैर बंद है और इस जूम की वजह से जो गोष्ठियाँ हो रही हैं उसमें बहुत कम ऐसे लोग आ पाते हैं जो मतलब अंग्रेज़ आप कहें या अंग्रेज़ी मीडिया के लोग कहें, तो उनमें वही लोग होते हैं। अब तो यह है कि आपको बड़े बड़े नाम चाहिए तो आप भारत से या अमेरिका से कहीं से भी जूम पर बुला सकते हैं। लेकिन जब इससे पहले जो फ़िज़िकल गोष्ठियाँ होती थी या कार्यक्रम होते थे, वहाँ उसमें यहाँ के हर तरह के लोग आमंत्रित होते थे और वो आते थे, उन्हें बुलाया जाता था। तो उस माध्यम से वहाँ जो भी कार्यक्रम होते थे उन तक पहुँचते थे।
तो ये जो अंग्रेज़ जो वहाँ है, <laughs> जिनके सामने आप साहित्य को लेकर चर्चा करती हैं तो उनके माइंड में तो ये नहीं रहता कि अरे ये वही हिंदी है जो जिन पर हमने शासन किया या फिर इस तरह की कोई बात।
देखिए, ये एक भाषा नहीं, ये एक सामान्य मानसिकता है जो जिसमें है उसमें है, उसमें इंसान के लिए भी है और भाषा के लिए भी है, और जिसमें नहीं है उसमें नहीं है। तो ये निर्भर करता है कि आपका जो मित्र मंडली है वो किस तरह की है, आपका जो सर्कल है वो कैसा है। तो ज़्यादातर हम हम अगर देखते हैं कि जो हमारे गोष्ठियों में या जो हमारे कार्यक्रमों में जो लोग आते हैं वो इस तरह के नहीं हैं जो इस मानसिकता के हों कि सोचें कि हमने इन्हें गुलाम बनाया था या गुलामी थी। उनके लिए जो भाषा है वह भाषा है, हर देश की जिस तरह से भाषा सम्मानीय होती है उनके लिए हिंदी भी सम्मानीय है। जो साहित्य अगर उनको रुचि है तो अगर हर भाषा की साहित्य में रुचि है तो हिंदी की साहित्य में भी उनकी रुचि है और उनको पढ़ने को मिलेगा तो वो ज़रूर पढ़ते हैं। जिस तरह से भाषा हम यहाँ देखते हैं, जब बच्चे पढ़ते हैं तो उनमें जरा भी ये भावना नहीं होती है कि हम हिंदी क्यों पढ़ रहे हैं। वो हिंदी इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि उनकी मातृभाषा है वो। वो आप भारत में अगर जाते हैं तो वहाँ से वह अपने जो लोग हैं उनसे वो अच्छी तरह बात कर सके हिंदी में, वो इसलिए भाषा सीखते हैं। यहाँ से जो हम बाहर विदेशी लोग भी जो हिंदी सीखते हैं वो इसलिए सीखते हैं कि उनको भारत से प्यार है, उनको उसकी संस्कृति से प्यार है, वो उस संस्कृति को ज़्यादा समझना चाहते हैं, इसलिए वो भाषा सीखना चाहते हैं, या फ़िल्में देखना चाहते हैं हिंदी की ज़्यादा, या उसके गाने हिंदी के ज़्यादा सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, इसलिए वो हिंदी यहाँ सीखते हैं। और जैसे बाकी की जो भाषाएँ हैं वैसी वो हिंदी की भाषाएँ हैं। तो इस तरह का जो मानसिकता है वह लोगों में मैंने अपने सर्कल में तो कम से कम नहीं देखी सर।
एशिया की और कोई दूसरी भाषा जो काफ़ी वेस्टर्न सोसाइटी में काफ़ी लोकप्रिय हो, अगर चीन को अगर छोड़ दें तो, चीनी या जापानी को छोड़ दें तो?
देखिए, हिंदी में जहाँ तक बात है ना कि भारत का नाम आता है तो सबको पता है, खासकर ब्रिटेन तो एक ऐसी जगह है जो भारत से हमेशा जुड़ा रहा, उसकी संस्कृति से जुड़ा रहा, उसको सब पता है। तो सीधे बात आ जाती है पंजाबी, गुजराती, बंगाली, हर तरह की भाषाओं का यहाँ उतना ही कहते हैं महत्व है या योगदान है जितना हिंदी का। बल्कि आप ये कहिए कि हम बहुत से स्कूलों में बंगाली, गुजराती और पंजाबी भाषा पढ़ाई जाती है पर हिंदी नहीं पढ़ाई जाती। क्यों? फिर से वही मानसिक ब्लॉक जो हमारा है कि हमें हिंदी की ज़रूरत ही नहीं है। हिंदी भाषी जितने लोग हैं वो आराम से अंग्रेज़ी बोलते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, उनको लगता है हिंदी की ज़रूरत ही नहीं है। तो स्कूलों में वो हिंदी, इसी के लिए हमारा इतना अभी संघर्ष चल रहा है। यहाँ जो एक हिंदी की संस्था है, हिंदी समिति करके जो शिक्षण की यहाँ सबसे बड़ी संस्था है, उसके करीब पैंतीस चालीस सेंटर हैं पूरे यूरोप में, जहाँ वो बच्चों को, बड़ों को, देश, देशी बच्चों को, विदेशियों को, सबको हिंदी पढ़ाते हैं। उनका एक संघर्ष वो इसीलिए चल रहा है कि यहाँ किसी तरह स्कूलों में जो जीसीएसई की पढ़ाई है या उसके लिए है वो हिंदी एक सब्जेक्ट बना दिया जाए जो पहले था और फिर बाद में वह खत्म कर दिया गया, क्योंकि उन, उन, उनका कहना था हमारे पास इतने बच्चे ही नहीं आते कि हम इसे एक सब्जेक्ट के तौर पर चला सके। हिंदी बंगाली की चलती है, गुजराती की चलती है, पंजाबी की चलती है, उर्दू की चलती है, पर हिंदी की नहीं चलती।
तो
बीबीसी से हिंदी सेवा समाप्त कर दी गई।
तो इस
तो ये हिंदी हिंदी के साथ जो ये मानसिकता हमारी अपनी चलती आ रही है ना, ये सबसे ज़्यादा इसमें नुकसान करती है। तो अभी सबसे बड़ी बात यही है कि कम से कम जो एक जीसीएसई का है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि अगर आप जो जो ग्रेड्स मिलते हैं ए ग्रेड्स बी ग्रेड्स तो आपको आगे विश्वविद्यालय की पढ़ाई के दौरान, उसमें दाखिले के दौरान वो बहुत मायने रखते हैं। तो अगर आप उसका जीसीएसई में अगर हिंदी आप कर देंगे तो हिंदी में अगर आपको ए मिलेगा तो वह ए भी काउंट होगा आपके विश्वविद्यालय की पढ़ाई के लिए आगे। लेकिन अभी क्योंकि जीसीएसई नहीं है तो वो ए की बात ही नहीं होती है। कोई सर्टिफिकेशन नहीं है, कोई मान्यता नहीं है तो बच्चे उस लेवल तक जाते ही नहीं है कि हमें करना क्या है। लेकिन अगर आपको वो ग्रेड वहाँ मिलेगा, वो मान्यता वहाँ मिलेगी जीसीएसई ए लेवल की तो फिर वो बच्चे वो हिंदी पढ़ेंगे और जब वो हिंदी पढ़ेंगे तो फिर आगे वो आपका साहित्य भी पढ़ेंगे। लेकिन अगर उसकी कोई मान्यता ही नहीं होगी सिर्फ़ इसलिए कि दादाजी से, दादी से, नाना नानी से आपको बात करनी है हिंदी के लिए तो फिर वो तो आजकल दादा दादी अंग्रेज़ी में भी बात कर लेते हैं, उसके लिए कोई <laughs> हिंदी की ज़रूरत नहीं है।
और भावना तो किसी भी भाषा में बह सकती है, संवेदना तो कहीं भी प्रकट हो सकती है, उसमें तो अंग्रेजी हो चाहे वो कोई भी भाषा हो उसको लेकर के।
तो ये सब चीज़ें है सर। जी, बिल्कुल।
तो आप तो अंग्रेजी में भी समान अधिकार रखती हैं, आप हिंदी के प्रति अभी भी वही लगाव क्यों, आखिर ऐसा क्यों?
जी, बिल्कुल। जी, क्योंकि मैं सोचती हिंदी में हूँ। भाषा मुझे अंग्रेज़ी आती है या रूसी आती है, वो अलग बात है, लेकिन जहाँ तक जब लिखने की बारी आती है तो जो मैं सोचती हूँ वो मैं हिंदी में सोचती हूँ और मुझे लगता है अगर मैं सोचती हिंदी में हूँ तो फिर मैं उसको अनुवाद करके किसी और भाषा में क्यों लिखूँ?
अच्छा।
तो आप इसे मेरी एक तरह की इस तरह से मजबूरी भी कह सकते हैं।
तो लेखिका के तौर पर, लेखिका के तौर पर आप तौर पर आपको ऐसा नहीं लगता है कि वो बाजार आपको नहीं मिलेगा जहाँ तक एक जो अंग्रेजी को मिलता है, अंग्रेजी लेखन को मिलता है, वहाँ तक आपकी पहुँच नहीं बनती है?
जी, लेकिन जी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा लगता है, बिल्कुल लगेगा, लेकिन मैं इसलिए लिखती ही नहीं ना। मुझसे हमेशा मैं कहीं जाती हूँ तो मुझसे एक सवाल हर कोई करता है कि आप हमें बताइए कि हम अपने बच्चों को क्या कहें कि वो हिंदी सीखने का उनको क्या फ़ायदा, हिंदी वो क्यों लिखना पढ़ना सीखे। तो मैं उनसे यही कहती हूँ कि ज़रूरी नहीं हर काम हम अपने फ़ायदे के लिए करें। हम अपने फ़ायदे के लिए नौकरी कर सकते हैं, हम इंडिया में तो हम अपने फ़ायदे के लिए पढ़ाई भी करते हैं। यहाँ पर पढ़ाई अपने फ़ायदे के लिए ऐसे कोई नहीं करता कि आप ये पढ़ोगे और आपको ये नौकरी मिलेगी, आप पढ़ाई करते हो अपने ज्ञान के लिए। तो अगर कुछ चीज़ें हम अपनी खुशी के लिए भी कर सकते हैं, अगर कुछ चीज़ें हम अपने आत्मसंतोष के लिए कर सकते हैं, अगर कुछ चीज़ें हम अपने आत्म विश्वास और कहते हैं ना अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए कर सकते हैं, तो उसको करने में क्या बुराई है। तो ज़रूरी नहीं कि उससे हमें कोई फ़ायदा मिले तो ही हम करें। एक भाषा है, हमारी अपनी भाषा है, और अगर हम उसमें अच्छी तरह से लिखते पढ़ते और अपने आप को अभिव्यक्त कर सकते हैं तो हम उसे करते हैं। हमारे पास ये मजबूरी नहीं है कि हम खाएँगे क्या, कि हम पिएँगे क्या, कि हमें इससे नौकरी नहीं मिल रही, क्योंकि वो हम और और वजह से कर रहे हैं। लेकिन देखिए, हम अपने शौक के लिए बाजार भी जाते हैं, हम अच्छी चीज़ें शॉपिंग भी करते हैं, हम अच्छा अपना खाना भी खाते हैं, दुनिया भर के कुजीन हम खाते हैं। तो अगर हम अपने लिए, अपनी खुशी के लिए अपनी भाषा में थोड़ा सा काम कर लेते हैं तो उसमें क्या बुराई होनी चाहिए।
अपनी पसंद की हिंदी की जो रचना है, अपनी नहीं किसी दूसरे जो पुराने अपने हिंदी के साहित्यकार हैं उनका अपने अनुवाद के बारे में कभी सोचा कि नहीं, अगर अंग्रेजी में कर सकूं तो?
जी, बहुत सोचा, लेकिन ये मेरी अपनी कमी है कि मैं लोगों तक शायद उस तरह से अपनी बात नहीं पहुँचा पाती, मतलब मैं अप्रोच नहीं कर पाती। मुझे ऐसे कोई प्रकाशक नहीं मिलते जो जिनके पास मैं जाके कहूँ कि मुझे इसका अनुवाद करना है और वो मुझे करने दें। ये मैं अपनी ही रचनाओं के लिए भी संघर्ष में करती हूँ। मैं खुद से जाकर लोगों से अप्रोच करने में मैं थोड़ी सी कमज़ोर हूँ, तो मैं करती हूँ। मैंने रूसी से किए हैं हिंदी में अनुवाद, मैंने कुछ अपने लिए, वो सिर्फ मैंने अपने लिए किए हैं, मैं अपने लिए करती हूँ, मुझे खुशी मिलती है, उसको मैं जाकर ब्लॉग पर डाल देती हूँ। लेकिन कभी ऐसे मौके मिलेंगे तो मैं ज़रूर करना चाहूँगी और वो मौके मैं ठुकराती भी नहीं हूँ। मुझे जहाँ जब कोई हिंदी के किसी भी काम के लिए बुलाता है, मैं बेझिझक चली जाती हूँ, बिना ये देखे सोचे कि ये छोटा है, ये बड़ा है, ये कितना स्तर का है या कहाँ तक पहुँचेगा। तो मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ हिंदी के लिए काम करना है और लिखना है, तो बाकी चीज़ें मैं थोड़ी सी कमज़ोर हूँ मैं।
तो आपके जो दो ब्लॉग भी हैं वो दोनों हिंदी में ही हैं?
जी हाँ, ब्लॉग्स हिंदी में है, किताबें हिंदी में है, सब कुछ हिंदी में है, जितना भी लिखती हूँ मैं सब हिंदी में।
तो दोनों ब्लॉग के नाम क्या है?
ब्लॉग का एक का नाम स्पंदन है, दूसरा फूड ब्लॉग है, वो मैंने ऐसे शौकिया खोला था, भुक्कड़ घाट उसका नाम है। आ, किताबें हैं जो एक यात्रा संस्मरण है रूस पर, स्मृतियों में रूस, एक लंदन में जो कॉलम्स में यहाँ से लिखती थी, जो भारत में प्रकाशित होते थे उस दैनिक जागरण में और नवभारत में, तो वो कॉलम्स मैंने कुछ चार पाँच साल लिखे। उन कॉलम का कॉलम्स का संकलन है देशी चश्मे से लंदन डायरी नाम की एक किताब है, समय साक्ष्य से आई थी, उसमें वो कॉलम्स हैं एक तरह से, उन्हें आप निबंध या डायरी जो भी कह सकते हैं। कविता की एक किताब है, एक दो तीन किताबें अभी प्रकाशन के लिए तैयार है, वो देनी है, कोई मिल जाए तो। <laughs> तो जो कुछ भी लिखती हूँ हिंदी में ही लिखती हूँ सर मैं।
तो इंग्लैंड की महारानी से आपको क्या परेशानी है?
<laughs> महारानी से कोई परेशानी नहीं है सर।
हीरक जयंती पर आपको क्यों आपत्ति है?
मुझे इंग्लैंड की क्या, मुझे किसी भी महारानियों से ना तो कोई परेशानी है ना उनसे कोई लगाव।
आवाज नहीं आ रही है।
<laughs> मुझे हिंदी साहित्य के भी महाराज महारानियों से कोई इतना लगाव है ना शिकायत। ये बेचारी महारानी अपना बैठ के आराम से अपना काम करती है, उनसे क्या शिकायत हो सकती है।
जी?
जी, महारानी से मुझे महारानी महाराजाओं से कोई शिकायत नहीं है किसी भी तरह के, ना हिंदी साहित्य से के महाराज महारानियों से, ना ही इंग्लैंड की महारानी से।
लेकिन आपने तो कुछ लिखा ना उन उनके बारे में कुछ।
जी, वो एक्चुअली महारानी से शिकायत नहीं, वो एक व्यवस्था से मुझे परेशानी थी कि जहाँ पर इतना लोग परेशान हो रहे हैं हर चीज़ के लिए। उस समय रिसेशन का टाइम था, नौकरियाँ लोगों की जा रही थी, इतना कठिन समय था और उस टाइम पर रानी की हीरक जयंती, शायद उसी की आप बात कर रहे हैं मेरे ख्याल से।
हाँ हाँ हाँ।
तो वो हीरक जयंती बहुत बड़े लेवल पर मनाई जा रही थी। तो उसमें इतना पैसा लगाया जा रहा था और अब भी उनके जो रॉयल के जो जितने भी कार्यक्रम होते हैं उन पर काफ़ी खर्चा किया जाता है। पर वो उनकी अपनी व्यवस्था है, वो अलग बात है। लेकिन एक तरह से जब वो यहाँ कहते हैं कि प्रजातंत्र है, यहाँ भी डेमोक्रेसी है तो उस खर्चे को काट कर शायद और कहीं लगाया जा सकता था। ये बात इंग्लैंड की महारानी के लिए नहीं, सभी के लिए मैं समझती हूँ।
हाँ ये सलाह तो अपने देश में अधिक फिट बैठती है।
जी, बिल्कुल अपने नेताओं को भी दी जा सकती है, बिल्कुल सर।
हाँ ये तो ना अपने देश के लिए क्योंकि वहाँ के तो राजा और रानी जो है वो पूजे जाते हैं वहाँ पर।
बिल्कुल। उनकी वो पुरानी व्यवस्था है, चली आ रही है, वो उस पर विश्वास करते हैं तो ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ तो प्रजातंत्र के नाम पर ये सब होता है तो क्या कहा जाए।
तो फ़िलहाल आपकी जो उदासियाँ हैं कहाँ टंगी हुई हैं?
अभी तो उदासियाँ छोड़ दी हैं सर सारी की सारी, क्योंकि अभी फ़िलहाल तो सब कोरोना कोरोना टंगा हुआ है।
अलगनी पर आपकी उदासियाँ टंगी हुई हैं अभी तक?
नहीं नहीं, अब नहीं टंगी हुई है उदासियाँ, वो एक नॉस्टैल्जिया का टाइम होता है कभी कभी जब टांग देनी पड़ती है, उसके बाद हम धरातल पर आ जाते हैं कि कोई ज़रूरत नहीं उन उदासियों की। समय है कि जाग कर उन उदासियों को छिटक कर कुछ किया जाए, क्योंकि अभी तो तीन साल से तो दुनिया ठप पड़ी हुई है, बंद पड़ी हुई है एक डिब्बे में। अब थोड़ा सा समय आया है कि ये सब झटक कर थोड़ा आगे बढ़ बढ़ लिया जाए।
तो हिं, हि, हिंदी को लेकर आपकी जो उदासियाँ हैं बहुत गहराती जा रही हैं आपकी।
उदासियाँ सारे समय के लिए नहीं होती हैं। जी हाँ, बिल्कुल, वो तो है, लेकिन आ, मैं बहुत आशावादी हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि आ, कुछ भी हो लेकिन हिंदी मरने वाली भाषा नहीं है, क्योंकि बेशक आप उसको कितना भी उसको सम्मेलनों के नाम पर, उसको बेचारी के नाम पर रोलें धोलें, लेकिन हमारे जो व्यापार की भाषा है वो भी हिंदी है अभी, हमारे जनसंचार की भाषा है वो भी हिंदी है अभी, हमारा जो मीडिया है वो भी अभी हिंदी में है। हिंदी में काफ़ी कुछ अभी हो रहा है जो बिना इन किसी चोचलों के चल रहा है और वो चलता रहेगा, खासकर जब तक किसी के एक भी ऐसे दो चार लोग ऐसे भी जब तक हो रहेंगे कि जिनके मन में सिर्फ़ हिंदी भाषा के लिए प्यार होगा, तब तक हिंदी चलती रहेगी।
लेकिन अगर उसकी एकता नहीं होती है तो भाषाएँ भी तो मरती ही हैं ना। हम तो देश दुनिया में सुनते रहते हैं कि भाषाएँ मर गई, बोलियाँ खत्म हो रही हैं, इस तरह की बातें तो आती ही रहती हैं।
जी हाँ, हाँ बिल्कुल सर, वो तो अब उससे इनकार नहीं किया जा सकता और उसके लिए हम सिर्फ़ प्रयास ही कर सकते हैं। ये बात बिल्कुल सच है कि अभी हिंदी जो है भी, जो चल भी रही है ना, मुझे लगता है कि वह कि, किस तरह से चल रही है। आप ये देखिए कि कहने को कह दिया जाता है आज जो हिंदी चल रही है वह यूथ की भाषा है, युवा की वही भाषा है जिसमें नाइन्टी परसेंट जो शब्द होते हैं वो अंग्रेज़ी के होते हैं। आप देखिए उनमें भाषा में सिर्फ़ व्याकरण हिंदी का होता है, बाकी सारे शब्द अंग्रेज़ी के होते हैं। तो उस तरह से भाषा तो अगर आप इसी तरह से लेते जाएँगे धीरे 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 वो रोमन की तरफ़ चले जाएगी। मुझे उनसे भी शिकायत है जो रोमन की पहल भी करते हैं कि रोमन में भाषा लिखी जानी चाहिए हिंदी।
तो उस तरह से अगर ये इसी तरह से चलता रहा तो वो एक समय में आके सिर्फ़ बोली रह जाएगी भाषा की जगह हिंदी और फिर धीरे धीरे वो बोली भी खत्म हो जाएगी। मैं आपको बताती हूँ, कुछ समय पहले की बात है, एक मैंने लेख मुझसे एक समाचार पत्र, काफ़ी स्थापित समाचार पत्र था वो उत्तर प्रदेश का, उसने मुझसे एक लेख लिखवाया, मैंने भेजा और उन्होंने कहा कि मैडम इसको ना हमें थोड़ा सा आज के मुताबिक इसको एडिट करना पड़ेगा तो हम आपको एडिट करके भेजते हैं। मैंने कहा ठीक है, आप भेजिए। <laughs> उन्होंने वो लेख मुझे भेजा और वो मैं अपने लेख को ही नहीं पहचान पाई। उसमें उन्होंने नब्बे प्रतिशत तक शब्द सारे बदल के अंग्रेज़ी के कर दिए थे। मतलब उस समाचार पत्र की एक हेडलाइंस थी जो वो इस तरह से थी कि तीज के सेलिब्रेशन में लेडीज़ ने अपने एक क्लब में एक इवेंट किया जिसमें सभी लेडीज़ ने बहुत इंजॉय किया। मतलब इस तरह की वो हेडलाइंस थी जिसमें आप सोचिए कि कहाँ उसमें हिंदी कहाँ है, मुझे ढूँढने से भी नहीं मिल रही थी, सिर्फ़ व्याकरण के, का, के, की, ना, ने, नी बीच में हम लगा देते हैं हिंदी के। और उस पर हम कहते हैं कि ये यूथ की भाषा है। लेकिन यूथ वो सुनेगा, वह कहेगा जो आप उसको पढ़ाएँगे, जो आप उसको सिखाएँगे, जो आपको उसको सुनाएँगे। तो सिर्फ़ कह देने से कि ऐसा नहीं है, भाषा बहता नीर है, वो बहुत अच्छी बात है। आप सीमेंट में उतना रेत मिलाइए जितने से पुल बने और वो एक मज़बूत पुल बने जिस पर से लोग जा सके। इतना रेत उसमें मत मिला दीजिए कि वो पुल ही ढह जाए। तो भाषा में शब्द हर भाषा में होते हैं दूसरी भाषाओं के, लेकिन उसमें से सारे शब्द ही आप किसी और भाषा के ला के सिर्फ़ व्याकरण अगर हिंदी का रहने देंगे तो एक समय के बाद वो खत्म हो जाएगी भाषा। लेकिन यही है कि उम्मीद पर दुनिया कायम है, बहुत सारे लोग स्वच्छ मन से लगे हुए हैं इसमें, शायद कुछ हो जाएगा।
तो इंग्लैंड में जो हिंदी लेखन हो रहा है इंक्लूडिंग यू तो वो क्या, कैसा लेखन हो रहा है? कौन कौन क्या क्या लिख रहे हैं? कुछ बताएँ उसके बारे में।
जी, लिख तो बहुत रहे हैं और लंदन में, ब्रिटेन में खासकर जो हिंदी का लेखन हो रहा है, मुझे नहीं लगता कि वो किसी भी तरह से भारत में जो लेखन हो रहा है हिंदी का उससे कमतर है। हर तरह की, हर विधा की चीज़ें लिखी जा रही हैं, कविताएँ, कहानियाँ, उपन्यास, यात्रा संस्मरण, हर तरह का लिखा जा रहा है, छप रहा है और लोग जितना भी पढ़ रहे हैं उसको भी पढ़ रहे हैं। तो जो मुझे जैसे मैं सुनती आई थी कि लोग कहते थे कि जो प्रवासी लेखन है वह उस दर्जे का है ही नहीं जिसको साहित्य कहा जाए, तो मैं इस बात से तो मुझे बिल्कुल भी सहमति नहीं है। मेरे ख्याल से यहाँ जो भी लिखा जा रहा है, जो भी लोग लिख रहे हैं, चाहे वह वरिष्ठ है या युवा है, जो भी लिख रहे हैं वो बहुत अच्छा लिख रहे हैं और उस स्तर का लिख रहे हैं जिस स्तर का साहित्य भारत में लिखा जा रहा है, जिसे आप मुख्य धारा का साहित्य कहते हैं, उससे किसी भी तरह कमतर वो साहित्य में नहीं समझते।
कुछ बताएँ ना उसके बारे में, कौन क्या कैसे थोड़ा सा भी, क्योंकि आप जो लिख रही हैं तो हम लोग परिचित हैं।
सर, आप ऐसे मैं नाम लेने बैठूँगी तो बहुत सारे नाम हो जाएँगे, लेकिन फिर भी हैं, बहुत सारे लोग हैं जो काफ़ी लिख रहे हैं और लगातार लिख रहे हैं।
अच्छा।
दिव्या माथुर हैं, तेजन शर्मा हैं, कादम्बरी मेहरा हैं और नए लोगों में भी बहुत सारे लोग आए हैं जो अभी शुरुआत जिन्होंने की है, जिनकी किताबें अभी नहीं आई लेकिन उन्होंने लिखना शुरू किया है और वो अच्छा लिख रहे हैं। ब्रिटेन से बाहर भी बहुत सारे लोग लिखते हैं, तो नाम बहुत सारे हैं और जो भी लिख रहे हैं, ये कम से कम ये सोशल मीडिया के आने से फ़ायदा हुआ है कि उनकी जो चीज़ें हैं वह सामने आ रही हैं, बेशक उनको प्रकाशक ना मिले लेकिन उनका लिखा हुआ कम से कम सामने आता है।
तो कहानी या उपन्यास या कविता अधिक लिखी जा रही है, क्या अधिक लिखे जा रहे हैं?
जी, जिस तरह की मांग है कहानियाँ ज़्यादा लिखी जा रही हैं। उपन्यास लिखने में क्योंकि शायद समय लगता है ज़्यादा, तो वह बहुत कम लोग हैं यहाँ पर जो उपन्यास इन्होंने लिखे हैं, और वो भी दिव्या माथुर और कादम्बरी मेहरा शायद दो लोगों ने उपन्यास यहाँ लिखे हैं। बाकी कहानियाँ सबसे ज़्यादा लिखी जा रही हैं और कविताएँ बहुत लिखी जा रही हैं लेकिन छपती कम है।
तो ये जो प्लॉ, प्लॉटिंग जो होती है कहानी की, वो क्या प्रवास की होती है ना देश की होती है, स्वदेश की होती है?
ये वो फ्यूजन होता है ज़्यादातर। मैंने जितनी कहानियाँ यहाँ पढ़ी हैं उनमें या तो वो कहानियाँ होती हैं जो अपने देश की कहानी है, जिन्हें आप नस्टाल्जिया कह लीजिए, पर मैं उन्हें नस्टाल्जिया नहीं कहती हूँ, मैं उन्हें यादें कहती हूँ। इंसान वही लिखता है जो उसने अनुभव किया होता है, तो वह उनके अनुभव होता है। या फिर वो कहानियाँ होती हैं जो यहाँ पर जी जाती हैं, यहाँ पर सामने से दिखाई पड़ती है, लेकिन उनमें ज़्यादातर नब्बे प्रतिशत कहानियाँ भारतवंशियों को ही ध्यान में रखकर लिखी जाती है, ये उन्हीं की कहानियाँ होती है। ऐसी कहानियाँ आपको बहुत कम मिलेंगी जो किसी अंग्रेज की ज़िंदगी पर होंगी। तो कहानियाँ होती हैं या उपन्यास भी हैं तो वह भारतवंशियों के ही हैं और उनके अपने ही अनुभव हैं, बेशक वो यहाँ के हों, भारत के हों या भारत से बाहर के हों, लंदन के हों, ब्रिटेन के हों, फ्रांस के हों, लेकिन वो भारतवंशियों के अपने ही अनुभव ज़्यादातर होते हैं।
जो अपने देश में जो हिंदी लेखन हो रहा है, हिंदी साहित्य का लेखन हो रहा है, उससे परिचित रहती हैं, होती हैं कि क्या लिखा जा रहा है?
जी बिल्कुल बिल्कुल। आपसे मैंने कहा ना, हम लोग हर चीज़ के लिए भारत की तरफ ही मुंह करके देखते हैं, <laughs> तो वो तो हम पढ़ते ही हैं जितना हमें पढ़ने को मिलता है। अगर मैं आपसे अपनी व्यक्तिगत बात करूं तो मुझे जितना भी पढ़ने को मिलता है मैं पढ़ती हूँ। बेशक यहाँ पहले लाइब्रेरीज थी, खुली हुई थी जब तक, तो लाइब्रेरीज में जितना मिला वो पढ़ा, बेशक वो कुछ भी हुआ। अभी भी भारत से जो लेखक, जो मित्र लोग हैं, वो अपनी किताबें भेज देते हैं बड़े प्यार से, तो मैं उनको भी पढ़ती हूँ। या कभी भारत जाते हैं तो जितनी किताबें उपलब्ध, जितनी भी ला सकते हैं यहाँ पर लाकर पढ़ती हूँ, या कोई भेज देता है तो वो भी पढ़ती हूँ। तो जितना पढ़ा जाता है, जितना, क्योंकि हम यहाँ खरीद नहीं सकते हिंदी की किताबें, तो जितनी उपलब्ध हो जाती हैं उतना तो मैं पढ़ती हूँ।
हिंदी में एक समस्या यह भी है कि प्रोत्साहन का अभाव है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आत्ममुग्धता बहुत ज़्यादा है और दूसरे को प्रोत्साहित करने का भाव थोड़ा कम है। और उस पर से ये वरिष्ठ और कनिष्ठ का बीच में और आ जाता है थोड़ा सा। <laughs> तो थोड़ी समस्याएँ हैं, लेकिन ठीक है मतलब मुझे इस तरह की समस्याएँ शायद कम महसूस होती हैं क्योंकि मैं उम्मीदें करती नहीं, मैं जो लिखती हूँ, मैं अपने लिए लिखती हूँ। और मुझे अगर झूठ नहीं बोलूँगी मैं यहाँ पर, मुझे जितने भी वरिष्ठों का है बहुत प्रोत्साहन भी मिला, प्यार भी मिला है तो मेरे साथ वो अनुभव नहीं है, लेकिन जिस तरह से मैं देखती हूँ तो मुझे लगता है कि समस्याएँ तो हैं।
दुनिया की विभिन्न भाषाओं में जो लिखने वाले हैं वो युवा हो चाहे वो बुज़ुर्ग हो, भाव समान रहता है लेखन के प्रति।
बिल्कुल।
हिंदी में थोड़ी सी अधिक परेशानी है कि वो मानते ही नहीं है, फिर प्रोत्साहन कैसे करेंगे?
जी बिल्कुल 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 सही बात।
आपको इसे नहीं जूझना पड़ा ना?
बहुत ज़्यादा नहीं। वो मेरी अपनी कमज़ोरी है कि मैं बहुत कम लोगों को अप्रोच कर पाती हूँ, लेकिन मुझे मिले ऐसे वरिष्ठ भी मिले और मेरे ऐसे समकालीन भी लेखक मुझे मिले जो जिन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया। मुझे अभी भी ऐसे बहुत सारे लेखक मित्र मेरे हैं जो मुझे ठेल ठेल के बोलते रहते कि बहुत हुआ संस्मरण, बहुत हुआ यात्रा वृत्तांत, अब कहानियाँ लिखो, अब उपन्यास लिखो। तो मुझे तो मिलता है, हालाँकि अब देखते हैं।
तो आपकी कोई योजना भविष्य में कहानी और उपन्यास की तरफ़ जाने की?
जी हाँ, वही दो उपन्यास हैं जो मैं लिख रही हूँ, एक लिख रही हूँ, एक खत्म हो चुका है। कहानियाँ भी मैंने कुछ लिखी हैं, आठ दस कहानियाँ लिखी हैं, अभी शुरुआत है, देखते हैं। मन तो है उस तरफ़ जाने का, क्योंकि देखिए कविता एक अलग तरह की अभिव्यक्ति है, उसमें कल्पना ज़्यादा होती है मेरी। और गद्य अगर आप लिखते हैं यात्रा संस्मरण या यात्रा वृत्तांत, उसमें भी यथार्थ ज़्यादा होता है। तो अगर आपको कल्पना को अधिक आपको विस्तार देना है या आपको जो बातें आपको कहनी है वह आपको कहानी और उपन्यास में आप ज़्यादा अच्छी तरह से कह पाते हैं। तो कोशिश कर रही हूँ, शुरू किया है, देखिए।
तो हिंदी को लेकर जो उम्मीद आपकी है वैसी ही मेरी भी उम्मीद है। तो तो हम लोग जी।
<laughs> तो उम्मीद ही रखनी पड़ती है सर, क्या करें, उम्मीद पर ही दुनिया कायम है।
तो लहक के लिए आपने समय निकाला, उसके लिए बहुत बहुत आभार आपका। हम लोग फिर भी संवाद करते रहेंगे।
जी आपका भी बहुत बहुत आभार।
नमस्कार।
नमस्कार।